Technical Rajesh.
Hello सभी देशवासियों को राम राम, सीताराम, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और माता रानी की कृपा सभी पर भरपूर बनी होगी। और वैसे तो नवरात्रि का टाइम चल रहा है, ठीक है दोस्तों, तो इस बार मैं काफ़ी लेट हो गया हूँ वीडियो डालने के लिए, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। आज मैं बताना चाहता हूँ आपको वीडियो में कि मेरे जो बोला था कि मैं 10 तारीख से, मतलब 10 अक्टूबर से मैं छिलाई चालू करूँगा, पर बारिश हो गई, मतलब 3 दिन बराबर कंटिन्यू बारिश हुई थी। इसके लिए मेरा खेत जो है, मूसली का जो फार्म वाला खेत है, उसका टाइम नहीं आ पाया, बारिश हो गई, इसके लिए वो मतलब छिलाई का टाइम मैच ही नहीं हुआ है। तो अभी फिर इंतज़ार कर रहा हूँ और अभी धूप निकलना चालू हो गई है, तो शायद हो सकता है कि एक हफ़्ते बाद खेत का जो नमी पूरा ख़त्म हो जाए और फिर मूसली छिलने लायक बन जाए, ठीक है। नहीं तो अभी तक तो अगर बारिश नहीं हुई होती ना, तो अभी तक तो छिलाई चालू हो जाती थी। और मुझे मालूम है कि काफ़ी मेरे जो व्यूअर्स हैं और काफ़ी लोग हैं सिर्फ इसी का इंतज़ार कर रहे हैं कि छिलाई देखनी है उनको, किस तरीके से छिलाई होती है, क्योंकि काफ़ी लोग जो किसान भाई हैं, काफ़ी लोग जो हैं कि वो खेती करना चाहते हैं पर इस बात से डरते हैं कि इसकी छिलाई बड़ी कठिन होती है, ठीक है। तो वैसे देखो, कठिनाई तो हर काम में आती है और उसकी डिमांड के हिसाब से, इसीलिए तो लोग बाग इसको कम लगाते हैं। आपको पता होना चाहिए कि 35,000 टन चाहिए होती है, इसकी ज़रूरत है, पर 25,000 टन ही होती है। तो इसकी वजह क्या है? इसकी यही वजह है, एक छोटी सी वजह है जिसको नहीं मालूम है, इसके लिए ज़्यादा परेशान होते हैं कि इसकी छिलाई के लिए सब लोग मतलब दूसरों के कहने में आ जाते हैं, अरे इसमें बड़ी तकलीफ़ होती है, बड़ा ये होता है, मतलब अच्छे से छिलाई नहीं होती है, इसका ये है वो है, पता नहीं क्या क्या लोग बाग। और आजकल हमारे जो देश के जो नए युवा लोग हैं ना, नई युवा पीढ़ी कि अगर किसी ने छोटी सी चिंगारी अफवाह की फैला दी ना, तो उसको मतलब इतना तेज़ी से अफवाह में फैलाएंगे, इतना तेज़ी से कि उसका मतलब जड़ तक जाए बिना कि ये हकीकत है कि क्या है कैसा है, कुछ नहीं, बस उनका काम है आंख बंद करके उसको फैलाना। तो इसी झांसे में हमारे लोग बाग सभी लोग रहते हैं। मैं 6 साल से कर रहा हूँ, ये 6वीं साल है, 5 साल से कर रहा हूँ, मुझे तो कुछ तकलीफ़ नहीं हुई है। हाँ, पहली साल तकलीफ़ हुई थी मुझे छिलाई के लिए, क्योंकि उस टाइम पे नॉलेज नहीं थी। नॉलेज होने के बाद तो मुझे इतना आसान लगता है छिलाई करना। सोचो मैं 1.5 एकड़ में लगाया हूँ और अगर मैं वही सोचता रहूँगा कि किस तरीके से इसकी छिलाई होगी, कैसे क्या करूँगा, क्योंकि मैं बीज के भरोसे नहीं रहता हूँ, ठीक है। क्योंकि काफ़ी लोगों के बीज के लिए मुझे फ़ोन आते हैं, हर चीज़ है, पर लेता कोई नहीं है, सिर्फ मज़े लेते हैं, ठीक है। इसके लिए मैं बीज के भरोसे पर रहता ही नहीं हूँ कि मेरे बीज पे जाएगी या प्लांटिंग के लिए जाएगी। मैं सिर्फ पूरी छिलाई करता हूँ, आखिर के टाइम में अपने लिए ही बचाता हूँ, ठीक है। अगर हाँ, जिसने बुक कर लिया टाइम से तो उसके लिए बचा लेता हूँ, नहीं किया तो मैं इंतज़ार नहीं करता हूँ कि कोई बुक करे या ना करे, ठीक है। अभी तक तो 10 तारीख, आज 13 तारीख हो गया, अभी तक तो मेरी छिलाई स्टार्ट हो जाती थी, लेकिन क्या करें कि ऊपर वाले के आगे किसी की नहीं चलती है। <laughs> समझ रहे हैं आप, ठीक है, कोई बात नहीं। माता रानी भी हैं इस टाइम पे हमारे सभी लोगों के, मतलब घर घरों में माता रानी विराजमान हैं, ठीक है, ठीक है। अभी शायद दशहरा बाद शुरू हो जाएगा क्योंकि बारिश हो गई थी, तो इसके लिए अभी खेत में अभी भी नमी है, ठीक है। तो वही बोल रहा हूँ कि काफ़ी लोग वो करते हैं, ठीक है, कोई नहीं, पर मैं तो अपना टाइम मैच करने का इंतज़ार कर रहा हूँ कि मेरी कभी छिलाई स्टार्ट हो, मुझे एक तरफ से पूरी छिलाई करूँगा मैं सिर्फ अपने बीज के लिए, क्योंकि मैं एक साल डिफीट खाया था। वो किस लिए डिफीट खाया था कि लोग बागों ने बुकिंग कर ली, मतलब उस टाइम पे मैंने थोड़ा अमाउंट रखा था बुकिंग का, तो फिर मेरी उस साल ना 2-3 साल मतलब 3-4 क्विंटल बुक की। बुक करने के बाद लास्ट मोमेंट में लोग बाग उनने मना कर दिया। तो क्यों मना किया? क्योंकि मैं अमाउंट कम रखा था, ठीक है। तो वो अमाउंट उनको मायने नहीं रखता है, पर अपने लिए तो पता नहीं था मुझे कि इतना अमाउंट उनको मायने नहीं रखता होगा, उनने किसी ने नहीं लिया मुझे ये और वो, ठीक है, कोई नहीं। उस टाइम के बाद से फिर मैंने अमाउंट बढ़ा, मतलब बुकिंग का अमाउंट ज़्यादा रख दिया। और दूसरी बात, कंफर्म करता हूँ कि अगर चाहिए तो कंफर्म, ठीक है। और उसी साल से मेरा मन हट गया था कि मैं बीज के लिए अभी रोकूंगा ही नहीं, मतलब एक्स्ट्रा माल रोकूंगा ही नहीं, क्योंकि लोग बाग नहीं लेते हैं, ठीक है। सिर्फ फ़ोन इतने आते, अब जिस हिसाब से मेरे पास फ़ोन आते हैं ना, आप समझ नहीं सकते, मुझे लगता कि मेरा बीज पूरा निकल जाएगा, मतलब मुझे छिलाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर ऐसा नहीं। आप देखते रहिए, आप हर वीडियो में देखना मैं छिलाई करूँगा और कितनी छिलाई कर रहा हूँ सब मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। काफ़ी लोग मतलब इंसान जिस चीज़ में इतने अच्छे तरीके से हर किसी को समझाता हूँ, हर चीज़ मैं नॉर्मल समझाता हूँ, कितने मेरे पास कॉल भी आते हैं, फिर मैं बेहिचक कॉल रिसीव करके हर किसी को हर कोई जानकारी देता हूँ, फिर भी आप इंसान को नहीं समझ में आ रहा है, कोई बात नहीं, इतनी अच्छे से मैं समझाता हूँ। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मेरा क्यों नहीं ले रहा, मुझे कोई टेंशन नहीं है कोई ले या ना ले, मैं तो सिर्फ अपनी छिलाई पे डिपेंड रहता हूँ बस, क्योंकि ये मेरे हाथ में है। बीज के लिए मतलब जा रही है बाहर, वो मेरे हाथ में नहीं है, समझ रहे हैं आप। ये छिलाई मेरे हाथ में है, मुझे कितनी छिलाई करनी है, कितना बीज बचाना है, ये मेरे हाथ में है। तो उस हिसाब से मैं किसी के दिल को ठेस नहीं पहुंचा रहा हूँ। काफ़ी लोग सोच, मतलब इसमें सोच भी समझना भी पड़ता है, ठीक है, पर लेट हो जाता है। अभी मतलब अभी मुझे रेट मेरा ओपन हुआ है, देखिए क्या होता है, 1200 रुपये पर केजी मतलब बोला था, पर मैं इस पर भी बिलीव नहीं करता हूँ। क्यों? क्योंकि जब मैं छिलाई करके खुद मैं अपनी बेचूंगा तब मेरी क्या रेट में जा रही है उस पर मैं बिलीव करता हूँ। अभी मैंने एक 4 दिन पहले व्यापारी को कॉल किया था तो 1200 रुपये पर केजी बता रहा था, तो मैं उस पर भी ठीक है, मैं बोला ठीक है, पर मैं उस पर बिलीव नहीं करता हूँ।
क्योंकि जो मेरी जाएगी मैं उस पर बिलीव करता हूँ। बोलने वाले तो कुछ भी बोलते हैं, जब वो आके लेगा, मुझे पेमेंट गांधी जी मेरे हाथ में देगा, तब मैं समझूंगा कि हाँ मेरी इस रेट में गई है। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग हर वीडियो में बने रहिएगा और देखते रहिएगा, टेंशन मत लीजिएगा, इंतज़ार करिएगा। मैं हर स्टेप बाय स्टेप आपको छिलाई की वीडियो डालूंगा और बताऊंगा, क्योंकि लोग बाग सिर्फ छिलाई के लिए टेंशन में है कि इसकी छिलाई किस प्रकार होती है। ठीक है, तो और बाकी सब लोग बढ़िया होंगे। और जिस भाई को भी चाहिए होता है बीज तो भाई बुक कर लें, मैं कहीं से भी बोल रहा हूँ, फिर बाद में आपको मैं तो मनी बचाने वाला हूँ, बुकिंग होगी उतनी ही बचाऊंगा, मैं एक्स्ट्रा कुछ नहीं बचाने वाला। नहीं तो लोग बाग समझते हैं कि ये मतलब एक्स्ट्रा बचा के रखेंगे फिर बाद में ले लूँगा, मतलब ये और वो, फिर मैं तो नहीं बचाने वाला हूँ, क्योंकि उसको फिर बड़ी मतलब बीज भी बचा के रखना ना, उसकी सुरक्षा करनी होती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बचा लिया, क्योंकि फिर उसे जितना ज़्यादा बचा के रखूँगा उतने ज़्यादा सुरक्षा देख रेख करनी है उसका, ज़मीन के अंदर कीड़े तो नहीं खा रहे उसको, या फिर टाइम से पानी भी देना होता है, जानवरों से भी बचाना होता है, क्योंकि जानवर भी नहीं, मतलब सूखे में जानवर चले जाएं अंदर तो कोई बात नहीं, पर जब भी पानी दिया, बीच में जो पानी दे के रखते हैं उसमें पानी दिया, और पानी देने के बाद अगर जानवर चले जाएंगे तो उसको पाँव से वो दबा देते हैं, हर जगह गड्ढे गड्ढे हो जाते हैं और उस पर फंगल टूटने का चांस रहता है। इसके लिए सुरक्षा तो करनी ही होती है, कोई भी सुरक्षा के बिना तो कोई काम होता ही नहीं है। तो इसके लिए ज़्यादा बीज मैं इसीलिए नहीं बचाता हूँ। और हाँ, अगर सपोज बचा भी लिया तो आखिरी टाइम पे अगर जितना मुझे लगाना था उससे ज़्यादा बचा लिया मैंने और किसी ने नहीं लिया, मतलब बुक नहीं किया या फिर किसी ने लिया नहीं आखिरी टाइम पे, तो फिर बड़ी तकलीफ़ हो जाती है। फिर लागत ज़्यादा चाहिए होती है, फिर लेबर ज़्यादा ढूंढनी होती है, हर चीज़ की तकलीफ़ हो जाती है। मैं उतना ही करता हूँ जितना मैं खुद संभाल सकता हूँ, इसके लिए बस। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जब तक के लिए आप से सभी को जय माता दी। और आप लोग कोई बुरा मत मानिएगा, मैं बीच का जो बात कर रहा था बुरा मत मानिएगा, मैं आप लोगों के दिल को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता हूं, पर मैं एक मेरे साथ जो बीती हुई घटना है उसका मैंने आपको जिक्र किया है। ठीक है, तो जो भी मतलब मित्र भाई किसान भाई बुक करना चाहते हैं तो बुक कर लीजिए। ठीक है, बाद में फिर कहीं से भी बुक करें मुझे ये पता नहीं, क्योंकि बाद में फिर रेट तो बढ़ना ही है, क्योंकि आखिरी टाइम पे, इस टाइम पे क्या होता है लोग बाग सोचते चलो जल्दी बुक किया तो थोड़ा सस्ते में हो जाता है, जितना लेट बुक करेंगे तो उतना फिर महंगा होता है। अभी आप सोचिए कि मेरा अभी रेट ओपन हो गया मेरे यहाँ पे, मुझे बता दिया, तो अभी मेरा समझो रेट भी बढ़ गया, बीच का जो बुक करेगा ना उसका रेट अभी ज़्यादा होगा, क्योंकि मैं पिछली साल के रेट के हिसाब से अभी तक जो जिसने भी कॉल किया था उनको वो रेट बताया था। अभी जो रेट मुझे नया ओपन पता चला है, हालांकि अभी जो बताया है बाद में मेरी कितने रेट में जाएगी वो बात की बात है, क्योंकि इसका रेट 2 दिन में ही अपडेट ऊपर नीचे होता रहता है। हाँ, पर इतना हो गया कि 2 साल से लॉकडाउन में इसका माल बाहर नहीं जा पा रहा था, तो इस साल तो ज़्यादा तो 1000 से ऊपर ही ऊपर रहने वाला है, नीचे तो कभी आएगा ही नहीं, क्योंकि पिछले साल मैंने लॉकडाउन में इसको 1075 का निकाला था ड्राई माल, समझ रहे हैं आप। तो इसलिए इस साल तो उम्मीद है कि इस साल तो ज़्यादा कम तो होगा ही नहीं, 1200 मतलब 1100 के ऊपर ही रहेगा, क्योंकि 1075 तो पिछले साल ही बेचा था मैंने। ठीक है दोस्तों, तो ठीक है, जब तक के लिए सबको राम राम, सीताराम, जय माता दी, जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।